विजा गाइड विजा गाइड देखने वाले आप से फ्रेंड्स का मैं हारदिक शौगत करता हूँ चैनल सुरूगरने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि फास्ट टाइम्स विवारेशनल को विजिट कर रहे हैं पहली बार जो विवारेशनल को देख रहा हैं अगर आप ने भी टेक्शनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो लाल करार का आपको सब्सक्राइब बटन देख रहा है उसके क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर दीजे और हमारे इस यूट्यूब फैमली के साथ पर जूड़ जाईए मैं इस चैनल पर जवारेशनल के कोई वीडियो है वो आपसे मिस्ट ही होगा आप मेरी हर वीडियो को देख सकते हैं कभी कहीं भी आप रहें अगर आपका बेल का बटन खुला हुआ है तो मेरी वीडियो सीधे आपके पास पहुचेगा नाटिफिकेशन के जरीए तो फ्रेंट्स ये वीडियो में बना रहा काफी कम हो खर्शा काफी क्म हो कॉस्ट आप लिविंग काफी कम हो और वहां कम पैसे में हम पढ़ें ये गरीब लोगों के लिये वीडियो तो जो गरीब सुट्ट हैं वो देखें बाकी तो अमीर लोगों के लिये तो UK, Kanada, अमारिका और Australia काफी महांगे महांगे देस हैं तो आज मैं बात करूँगा उन गरीब बच्चों के लिए जो छोटे घर के हैं, मिडिल ग्लास सैमिली से हैं, लेकिन विदेश में पढ़ना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, तो आज मैं आपको बताओंगा, ऐसी कंट्री जहां पर आप काम भी कर सकते हो, और पढ़ भी सकते लगाएंगे भाई या फिर जो भी आपका रिलेटिव हैं, वो आप वहाँ पर काम करके अप्ता निकाल सकते हो, कोई प्राब्लम नहीं होगा, तो इस वीडियो को आप सुरू से लिके लास्टक देखिए, आपको सब कुछ समझ जा जाएगा, तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ, तीन कंट्री मैं बात करता हूँ, तीन कंट्री ऐसी है, जहां पर आप जाके पढ़ सकते हो, उसका नाम है अस्टिया, हंगरी, लतीवा, यह तीन कंट्री है, यहां पर आप जाके पढ़ सकते हो, यह बहुत ही चीप कंट्री है, अस्टिया थोड़ा सा महेंगा पढ जाएगा कि लतीवा काफी सस्ता है तो और मैं बात करता हूं अब में बेस पर आता हूं जो मैं five country आपको बोलना चाहता हूं रिकमाइन गरना चाहता हूं आप वहां जाके पढ़िये तो सबसे पहले मैं बात करता हूं चेक रिपब्लिक की शेक रिपब्लिक कंट्री काफी चीफ है यहां रहना, खाना, हाउसिंग सब कुछ सस्ता है अगर आपका cost of living, अगर आपका living cost है यह मान के जालिए कि आपका 300$ से 500$, 500$ में आप महिने में आप आराम से रह सकते हो कोई problem नहीं होगी आपको तो 300$ से 500$ तक आपका cost of living वहाँ खर्चा होगा और जो फीस पड़ेगी आपकी टूसन फीस या कॉलेज की जो फीस पड़ेगी आपकी वो 1500 से 3000,000 रुपे यह आपका फीस पड़ाएगा depend course क्या है आपके उपर तो course जैसा करोगे वैसा आपको मिलेगा सबसे خास बात है कि यहाँ पे आप काम कर सकते हो 20 hours आप काम कर सकते हैं यहाँ पर कोई आपको problem नहीं है और अगर आप यहाँ काम करते हो तो जो students की वहाँ पे salary है वो 350$ से 500$ थक आप महने में कमा सकते हैं तो वहाँ पे आप काम भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं उसके बाद नमबर दो पे पॉलेंड पॉलेंड में अगर आप रुकते हो यसी कि बॉइस होते हैं गल्स होते हैं जो बाहर पढ़ते हैं वो हॉस्टल में रहते हैं तो आप सेयर करके अगर आप रहोगे तो आपका जो कास्ट आप लिविंग पड़ेगा वो आपका पॉलेंड में आपका जमान किसे लिए कि 200 से आपका 500 के बीच में आपका कास्ट आप लिविंग पड़ सकता है तो इस तरीके से आप पॉलेंड में रह सकते हो बहुत ही ज़स्ता है और दूसरी चीज़ यह है कि अगर वहाँ आप काम करते हो तो आपको जादा काम दोड़ने में कोई दिक्कत नी होगी पॉलेंड में काफी सारा काम है काफी सारे वहाँ पर वरकर लोग काम करने के लिजाते भी है और वहां कम्पनियां बच्चों को ज़्यादा आ रखती हैं क्योंकि उनको सरकार को कोई टेक्स नहीं देना रहता है तो आपको काम दोड़ने में पॉलिड में काफी आपका उसानी रहेगा काफी आराम से आप वहां पैसा कमा भी सकते हैं और जो फीस है वो आपका 1500 डॉलर से 13 डॉलर तक आपकी फीस पड़ेगी साल की तो यह आपको देना पड़ेगा जो कि 27 फीस है और बाकी कम जादा भी हो सकता है वो तो डिपेंट करता है मैं तो कोटा मोटा रेसियो बता रहा हूँ उसका बाद ताइवन ताइवन का ताइवन बहुत ही सस्ता है और ताइवन कंट्री काफी खुफ्सूरत है यहां पर जो आपका जो कास्ट अप लिविंग कास्ट है वो आपका 200 डॉलर से 400 डॉलर आपका महीन हम पड़ जाएगा 200 डॉलर से 400 डॉलर के बीच में आप आराम से वहां रहे लोगे और आराम से वहां खा पी के अपना अच्छे से बढ़ सकते हूँ और अगर मैं 2000 फीस की बात करूं तो फीस आपकी 1500 से 2000 के बीच में आपकी फीस बढ़ेगी आप जो कोर्स करोगे तो इतना आपका बढ़ाएगा तो बैतरीन हैं आप वहां जाके बढ़ सकते हैं और यहां पर अगर आपकी आपका ब्रोसरिस हैं काफी आपकी हुल जाएगा किसी ऐजसे के जuddhoth नहीं होगे बस खाली आप मेरी डीठियो देखिए आपको किसी भी एजनट की कोई cier伙ी पड़ेगी सब कुछ आप खुद procure करोगगः हुआइ वे उसके बाद में बात करता हुस्तुन है नमबर चार पे कंट्री है यहां का जो कास्ट आप लिविंग है वो आपका साड़े 300 डालर से 600 डालर तक महीने में आएगा और फीस जो है वो आपका पंद्रह सो से ताड़ी नियार तक आएगा और यहां पर आप महीने में 500 से 700 यूरो आप कमा सकते हो और इस तरीके से आप काम कर सकते हो तो इस टूलिया भी बढ़ने के लिए बहुत ही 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 ब है तो ने भी को मेरे हिसाब से सबसे जंच क्ड गहिं से बहुत हैं करद मैंक जो सनका कर्द को यह वर लिविंग महीनिए का साथ सौ से आपका हजार दॉलर सक ऑशें यह रॉड्ड अपका पड़ जाएगा पाँ षयार से तो यह आपका फीज पढ़ेगा लेकिन ऐसानी की फीज वहां पर यहेँ आ less209 अगर वहाँ पर महेंगाई है अगर वहाँ पर खर्चा है तो वहाँ पर सैलरी भी बहुत ज्यादा है सैलरी वहाँ पर इतना है कि इस्टुजेंट की जो सैलरी है वह आप मान के लिए कि आप वहाँ पर धाई हजार डॉलर दो हजार डॉलर आप वहाँ महीने में कमा सकते हो नंइनमार्क मेंूद्र वर्क विज़ा है और वहां पे जल्दी लोग वारिक वीज़ा नहीं पाते हैं तो इसलिए वहाँ का चाहिक ही कमी है कर रहुंकी क्मूं ठीक है मैं फान्दमार्क बहुत हां कि रहुत है anybody कर小owe तो आपको मिल जाए या फिर इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपको मिल जाए डेनमार्क सबसे सेफ कंट्री है तो यहां अगर आप पढ़ने जाते हो तो आप काम कर सकते हो अच्छा गासा वहां पर साहल लिए तो डेनमार्क की मैं बात करता हूं बहुत इच्छी जगा है और तो उसके बाद और अगर थोड़े हलके मापको जानना है कि वहां कोई सेल नहीं है जासे कि मौरिसस मैं भी आप जाके स्टीडी कर सकते हूं लेकि मौरिसस जाने के मतलब वेस्ट अब मनी कोई आपके पैसे की बरबादी है उसके बाद आपका फिजी आप सोचरों फिजी पढ़ाई करें तो वहां भी वेस्ट अब मनी है वहां पर आपको कुछ नहीं मिलेगा मैं बताऊंगा एक बिडियो बनाऊंगा मौरिसस के स्टीडी के बारे में और फिजी के स्टीडी के बारे में काफी करें ट्रेंड जला आजकल इंडिया में हावर्भी कंट्री में कि वहां से आफ्रेलिया निकल लागे वहां से आफ निजरे निकल लागे सब सबना है कुछ नहीं होगा अब वहां घर गये वेस्ट आफ मनी कोई रिलेटिव है कोई दोस्त जा रहे है घुरसेदार है उमने गया अच्छी बात है पढ़ने के लिए नुश्य अच्छा लगे मैं केवल सही इसला दूँगा पीजा गाइट पर और अगर आप मारिसेदार तो वेस्ट आफ मनी खुमने गये अच्छी बात है कोई दोस्त तैरसेदार है पैसा काफी जारा है तो आप गये मारिसेदार गूमाएं बाकि अगर आप वहां कोई की पढ़ने के लिए तो वेस पढ़ने के तो आप यसेड 있어서 क्रशंप इस वीडीयो सेयर करिएगा आपके जोस्तियार हों गरूप होंगे उसना आप आल्य Якर सकते हो और उनकाटाया गरियेगा तो आज वीडियो को देखा puppies our film वीडियो में पहला है तो अम आपो प्ता कोई बाले ङली में आ on झाल झाल